नमस्कार, हम हैं राहुल तिवारी और आप देख रहे हैं Arth Parkash TV. चलिए आज हम शुरू करते हैं अपनी स्पेशल रिपोर्ट एक बड़ी खबर के साथ। उत्तर प्रदेश में औरैया जिले के काेतवाली सदर क्षेत्र में शनिवार अहले सुबह दो वाहनों की भिड़ंत में कम से कम 24 प्रवासी मजदूरों की मृत्यु हो गई, जबकि 35 अन्य गंभीर रूप से घायल हो गए। जिलाधिकारी अभिषेक सिन्हा का कहना है कि तड़के ढाई से तीन बजे के बीच यह हादसा चिरहुली मिहौली गांव के बीच हुआ, जब एक चूना लदा ट्राला सड़क किनारे खड़े एक मिट्टी के ट्रक से टकरा कर पलट गया, जिसमें सवार श्रमिक चूने की बोरियों के नीचे दब गए। हादसे में घायलों को सैफई मेडिकल यूनिवर्सिटी अस्पताल और औरैया जिला अस्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया है। अब हादसा हुआ है तो पुलिस तो आएगी ही आएगी। पुलिस का कहना है कि सभी की पहचान कर ली गई है और इनके परिजनों को भी ये सूचना दे दी गई है। इस हादसे में शामिल मजदूर बिहार, झारखंड और पश्चिमी बंगाल के निवासी थे, जो दिल्ली और राजस्थान के भरतपुर से वापस अपने घर लौट रहे थे। अगर बात करें 55 दिन में हुए हादसों की, तो औरंगाबाद का हादसा शायद आप अभी तक नहीं भूले होंगे, जिसमें महाराष्ट्र के औरंगाबाद में बदनपुर और करमाड रेलवे स्टेशन के पास पिछले शुक्रवार की सुबह जब एक मालगाड़ी वहां से गुजर रही थी, तब कुछ मजदूर पटरी पर सो रहे थे और वो मालगाड़ी मजदूरों को कुचलते हुए निकल गई। इस हादसे में 16 मजदूरों की मौत हो गई। आइए एक नज़र डालते हैं हादसों पर। साइकिल से छत्तीसगढ़ लौट रहा एक परिवार हादसे का शिकार। मध्य प्रदेश में ट्रक पलटने से 5 मजदूरों की गई जान, 11 घायल। बिहार जा रहे एक साइकिल सवार श्रमिक की सड़क हादसे में मौत। अंबाला में मजदूरों को इनोवा ने कुचला। यूपी एमपी बिहार में सड़क हादसे में गई 16 मजदूरों की जान। बिहार में भी 2 मजदूरों की मौत। मुजफ्फरनगर में रोडवेज बस ने मजदूरों को कुचला, 6 की मौत। अब श्रमिकों की मौत पर उनके प्रदेश की सरकारों का शोक भी जताना ये तो लाजमी था, पर फंसे श्रमिकों को उनके घर पहुंचाने का कोई भी कड़ा कदम नहीं उठाया गया, ये भी लाजमी था। आज भी श्रमिक पैदल अपने प्रदेश को जा रहे हैं और ये दृश्य हर हाईवे पर देखा जा सकता है। आज के समय देश का हर तबका किसी न किसी तरह गुजारा कर सकता है, पर प्रवासी श्रमिकों के पास न पैसा है न ही घर। वो तबका समाज सेवी संस्थाओं द्वारा दिए गए एक टाइम के भोजन से कैसे गुजारा करेगा।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कई लाखों करोड़ों के राहत पैकेज का ऐलान किया, पर देखना यह है कि क्या वो राहत पैकेज वाकई में कोरोना महामारी से आई आर्थिक मंदी से जो राहत पहुंचाने की कोशिश है, क्या वो वाकई ही राहत पहुंचा पाएंगी। अब तक के लिए बस इतना ही। मैं राहुल तिवारी आपसे अभी के लिए इजाज़त लेता हूं, फिर लौटूंगा अपनी स्पेशल रिपोर्ट के साथ। धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।